नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पाँच जून सोमवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार प्रदेश भर में आज पाँच जून को दोपहर बारह बजे इंदिरा गांधी गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना के लाभार्थियों का उत्सव मनाने जा रही है। उज्ज्वला योजना के लाभार्थी अथवा बीपीएल कार्डधारी वे लोग जिन्होंने महँगाई राहत शिविर में अपना पंजीयन कराया है और अप्रैल माह में गैस सिलेंडर रिफिल करवाया है, उन्हें 5 जून को लाभार्थी उत्सव के राज्य स्तरीय समारोह में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के एक क्लिक पर सीधे ही डीबीटी के माध्यम से उनके खातों में सब्सिडी की राशि प्राप्त होगी। लाभार्थी उत्सव के सफल आयोजन को लेकर शनिवार को प्रदेश के मुख्य सचिव उषा शर्मा ने वीसी के माध्यम से सभी जिला कलेक्टर्स को संबोधित किया और समय पर सभी तैयारियाँ पूर्ण करने के निर्देश दिए। राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बयान, पैसे की कमी आने पर जादू दिखाकर पैसा कमा लेने पर पलटवार करते हुए उन्हें छलिया जादूगर बताया और कहा कि विकास की गंगा केंद्र सरकार बहा रही है और वो सिर्फ वाहवाही लूटने में लगे हैं। जोशी ने अपने बयान में कहा कि केंद्र सरकार की योजना में कुछ पैसा जोड़कर उनका नाम परिवर्तित करके स्वयं को शाबाशी देना बंद करना चाहिए। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कल मंगलवार को राजस्थान पुलिस मुख्यालय में अधिकारियों के साथ क्राइम मीटिंग लेने वाले हैं। मुख्यमंत्री के क्राइम मीटिंग को लेकर सभी विभागों के अधिकारियों ने अपने स्तर पर तैयारी पूरी कर ली है। इस क्राइम मीटिंग में मुख्यमंत्री पहले जिलेवार, फिर रेंज स्तर पर क्राइम और लॉ एंड ऑर्डर का रिव्यू करने वाले हैं। जानकार सूत्रों की मानी जाए तो इस समीक्षा बैठक के बाद एक आईपीएस की बड़ी लिस्ट आ सकती है। मुख्यमंत्री गहलोत इस मीटिंग के बाद तय करने वाले हैं कि कौन अधिकारी फील्ड पोस्टिंग में लगेगा और किस अधिकारी को फील्ड से हटाना है। हालाँकि बताया जा रहा है कि गृह विभाग से इस विषय को लेकर एक रिपोर्ट पिछले माह ही सीएम ने मांगी थी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पुलिस मुख्यालय में क्राइम मीटिंग के बाद एक मीटिंग सीनियर आईपीएस अधिकारियों के साथ करने वाले हैं। राजस्थान में आंधी और बारिश के बीच अब गर्मी के तेवर बढ़ने वाले हैं। पाँच जून से शुरू हो रहे नए सप्ताह में अधिकतम तापमान में दो से पाँच डिग्री सेल्सियस तक की वृद्धि की संभावना है। साथ ही आर्द्रता का स्तर बढ़ने से मौसम उमस भरा रहेगा। रविवार को जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, कोटा, bikaner और जैसलमेर में गरज के साथ बारिश की संभावना है, जबकि दिन में अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज किया जाएगा। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दिनों में राज्य के कई हिस्सों में गर्मी तीखे तेवर दिखा सकती है। विभाग का कहना है कि प्रदेश में तापमान बढ़ने के साथ साथ छिटपुट बारिश का असर बना रहेगा। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व डेप्यूटी सीएम सचिन पायलट के बीच कोई मामला नहीं है। मीडिया के पास कोई न्यूज़ नहीं है बनाने के लिए, इसीलिए ऐसी बातें कर रहे हैं। कांग्रेस पार्टी के आलाकमान ने सभी मामले सुलझा दिए हैं। इसके अलावा डोटासरा ने जल्द ही जिलाध्यक्ष की नियुक्ति करने का आश्वासन भी दिया है और कहा कि पार्टी के कार्यकर्ता जो चाहेंगे उसी के हिसाब से जिलाध्यक्ष की नियुक्ति की जाएगी, जहाँ किसी का कोटा नहीं चलेगा। राजनीतिक नियुक्तियों को लेकर चर्चाएँ की जा रही है।
राजस्थान में इस साल अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने राजस्थान सहित पाँच राज्यों के मुख्य सचिवों को गृह जिले और तीन साल से एक ही जगह पदस्थ फील्ड में लगे अफसरों को हटाने के लिए कहा है। इसके लिए उन अफसरों की जानकारी मांगी गई है जो फील्ड पोस्टिंग में लगातार तीन साल से एक ही जगह जमे हैं। आयोग ने इस बारे में मुख्य सचिव, डीजीपी और मुख्य निर्वाचन अधिकारी से इकतीस जुलाई तक रिपोर्ट देने को कहा है। कोटा के थेगड़ा क्षेत्र में शनिवार रात बाइक फिसलने से एक युवक घायल हो गया। वहां से गुजर रहे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने संवेदनशीलता दिखाते हुए अपना कारवां रुकवाया और अपनी एम्बुलेंस से युवक को तत्काल अस्पताल पहुंचवाया। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला शनिवार रात थेगड़ा क्षेत्र में एक कार्यक्रम में भाग लेने गए थे। लौटते समय उन्होंने देखा कि शिवपुरी धाम और थेगड़ा के भैरूजी मंदिर के बीच एक युवक सड़क पर घायल पड़ा है। स्पीकर बिरला ने तत्काल कारवां रुकवाया और घायल युवक बोरखेड़ा के शुभम राजपुरोहित को संभाला। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत रविवार को सूर्य नगरी जोधपुर पहुंचे। यहां एयरपोर्ट में मासूम बच्चों ने हाथों में पोस्टर लिए मुख्यमंत्री गहलोत का स्वागत किया। बच्चों के हाथों में गहलोत सरकार की ओर से शुरू की गई जन योजनाओं के पोस्टर थे, जिन्हें देख मुख्यमंत्री भी मुस्कुराए बिना नहीं रह पाए। मुख्यमंत्री शहर और जिले की 1100 करोड़ रुपए की सौगातें देंगे। 1000 करोड़ से अधिक के नए कामों के शिलान्यास होंगे, जबकि इक्यानवे करोड़ रुपए के कामों के लोकार्पण करेंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने रविवार सुबह पाली में तिरंगा सर्किल तथा 100 फीट ऊंचे राष्ट्रीय ध्वज का लोकार्पण किया। सीएम गहलोत ने बांगड़ स्कूल के सामने स्थापित राष्ट्रीय ध्वज स्तंभ पर 100 फीट ऊंचे तिरंगे का लोकार्पण किया। उन्होंने पट्टिका का अनावरण कर तिरंगा सर्कल जनता को समर्पित किया और राष्ट्रगान के साथ कार्यक्रम का समापन हुआ। उत्तराखंड के तीन मंदिरों में महिलाओं और लड़कियों के लिए ड्रेस कोड लागू किया गया है। हरिद्वार के दक्ष प्रजापति मंदिर, पौड़ी के नीलकंठ महादेव मंदिर और देहरादून के टपकेश्वर महादेव मंदिर में लड़कियां छोटे कपड़े पहनकर दर्शन के लिए नहीं जा सकेंगी। इन तीनों मंदिरों को मैनेज करने वाले महानिर्वाणी अखाड़े ने यह आदेश जारी किया है। जयपुर में माली समाज के महापंचायत में यूपी के डेप्यूटी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के सामने सीएम अशोक गहलोत जिंदाबाद के नारे लगे। गहलोत समर्थकों की लगातार नारेबाजी के कारण मौर्य को अपना भाषण बीच में रोकना पड़ा। वहीं नारेबाजी के कारण लोकसभा स्पीकर ओम बिरला बिना भाषण दिए ही चले गए। शहर के विद्याधर नगर स्टेडियम में रविवार को महापंचायत में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला और यूपी के डेप्यूटी सीएम मौर्य मुख्य अतिथि थे। जैसे ही मौर्य भाषण देने के लिए उठे, गहलोत समर्थकों ने नारेबाजी शुरू कर दी। थोड़ी देर तक मौर्य भाषण देते रहे, लेकिन नारेबाजी नहीं रुकी तो वे रुक गए। हालांकि गहलोत समर्थक लगातार नारेबाजी करते रहे। थोड़ी देर बाद मौर्य ने भाषण खत्म कर दिया। महापंचायत में पहुंचे सीएम के बेटे वैभव गहलोत बोले, समाज के लोगों का जिस तरीके से समर्थन मिल रहा है, निश्चित तौर पर फिर से कांग्रेस की सरकार राजस्थान में रिपीट करने जा रही है।
ज्येष्ठ पूर्णिमा पर रविवार को जयपुर शहर के आराध्य गोविंद देव जी मंदिर में ठाकुर जी का ज्येष्ठाभिषेक किया गया। राजभोग झांकी के बाद ठाकुर जी ने नौका में विराजमान होकर जल यात्रा की। इस दौरान गोविंद देव जी रियासतकालीन चांदी के फव्वारे के बीच जल विहार करते नजर आए। इस दौरान मंदिर में दर्शनों के लिए भक्तों की भीड़ उमड़ी। मंदिर परिसर राधे राधे के जयकारों से गूंज उठा। मंदिर महंत अंजन कुमार गोस्वामी के सानिध्य में ठाकुर श्री जी को सफेद धोती दुपट्टा पोशाक धारण करवाई गई। तारबंदी योजना में शुरू जिले को इस बार 23 लाख मीटर के लक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इससे जिले के अट्ठावन सौ किसानों को तारबंदी योजना का लाभ मिल सकेगा। कृषि अधिकारी विजयपुरी ने बताया कि नीलगाय और आवारा पशुओं से फसलों को होने वाले नुकसान से बचाने के लिए तारबंदी योजना सरकार की ओर से शुरू की गई थी। इसका लाभ सभी श्रेणी के किसानों को प्राथमिकता से दिया जाएगा। व्यक्तिगत अथवा कृषक समूह में न्यूनतम डेढ़ हेक्टेयर भूमि पर तारबंदी योजना का लाभ किसानों को दिया गया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत रविवार को अपने गृहनगर जोधपुर के दौरे पर हैं। जोधपुर के संस्थापक राव जोधा के नाम पर मार्ग का लोकार्पण करते हुए सीएम अशोक गहलोत ने कहा, 1980 के चुनाव में मैं पहली बार जीता था, अब तो मैं भी बुजुर्ग हो गया हूँ। मेरी उम्र भी अब बहत्तर साल हो गई है। मुझे उनतीस साल की उम्र में आपने एमपी बना दिया था। जब जीत कर मैं रात को दो बजे घंटा घर आया था, मेरा शानदार जुलूस निकाला गया था। परसराम मदेरना, खेत सिंह राठौड़, राम सिंह बिश्नोई सब नेता बैठे हुए थे। घोड़ा घाटी से मेहरानगढ़ फोर्ट तक राव जोधा मार्ग का लोकार्पण कार्यक्रम में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बोल रहे थे। bikaner में रहस्यमय अंगूठी कुछ घंटों के लिए देखी गई। लोगों ने इस घटना को कैमरे में कैप्चर और रिकॉर्ड कर लिया। रविवार को 11 बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक ये नजारा दिखा। दरअसल सूरज के चारों तरफ बने इंद्रधनुष को प्रभा मंडल कहते हैं, जो किसी अंगूठी की तरह दिखता है। नौतपा के बीच bikaner में रविवार को तेज गर्मी के बजाय बादलों का डेरा रहा। पिछले कई दिनों से लगातार बारिश और तूफान के बीच रविवार को भी सुबह आसमान में बादल छाए रहे। एक तरफ बादल और दूसरी तरफ तेज धूप से गर्मी और उमस बढ़ गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।